चलिए आपके सामने ये कुश्चन है कुश्चन ने क्या बोला है दो चीजे निकालिए एक तो आप एक्सपेक्टेड रिटन और एक निकालिए आप रिस्क दो फॉलविंग सेक्वरिटी दो चीजे एक एक्सपेक्टेड रिटन निकालना है जितना हमने सीखा है सारा आ गया तो एक्सपेक्टेड रिटन है और एक क्या बोलता है सर आपको रिस्क निकालना है आपको अलग-अलग चीजे दे रखी है क्या क्या दे रखा है सर आपको beer दे रखा है, normal दे रखा है बुल दे रखा है तो bearer जो है हमारा बुल क्या होता है, तेजी bearer क्या होता है, मंदा, normal होता है बजार में कोई तेजी नहीं है तो हम इस point को छोड़ देते हैं हम इसको मान लो A, B, C, D कुछ भी मान लो तो सबसे पहले हमें यहाँ पे इसको year मान लो भी सकसे एक, दो, तीन year मान लो एक पल के लिए ठीक है तो चलिए आईए सबसे पहले क्या निकाले हम return निकालिए देखते हैं सबसे पहले answer किसका आता है problem है आपके book का यह return निकालिए return निकालिए पहले return निकालने का formula क्या है year और फिर हम यहां ले लेंगे sir return और यहां ले लेंगे probability और इन दोनों को multiply कर देंगे तो क्या आजाएगा सहब return आजाएगा हम दोनों return एकी साथ निकाल लेंगे यहां दो column डाल लिए हमने दोनों return में एक साथ निकाल लेंगे तो यह column डाल लिए नाम लिख देते हैं हैं पर कोई बात नहीं जैसे कि B है N है और फिर से B है ठीक है प्रॉबैबिलिटी यहां पर ले लेते हैं एक कॉलम और ड्रो करना पड़ेगा यह मैं एक का निकालता हूँ एक का मैं निकाल दूँगा एक आपका होमवक में दे दूँगा ठीक है एक का माइनस दस अठारा और पच्चेस इसकी प्रॉबैबिलिटी क्या है सर जीरो पॉइंट थ्री चांसेस बनते हैं अब इसको हम प्रॉडक्त कर देंगे हमारा क्या निकल जाएगा सर यहां पे आर यानि रिटन रिख देते हैं रिटन से ठीक है तो यहाँ पे माइनस तीन अठारा और त्री पॉइंट सिक्स यहाँ पे शिक्स पॉइंट फाइव निकल पॉइंट फाइव इंटू में रिटन फाइव आप ध्यान से देखो प्लस 3.6 और माइनस में 3 यहाँ अगया 13.1 यह क्या है सर 13.1 आया हमारा रिटन रिटन आगया हमारा 13.1 ठीक है हमने रिटन निकालिया 13.1 कौन सा रिटन सर एक्सपेक्टेड रिटन जो कि हमें निकालना था यह जो हमें रिटन दे रखा है रिटन यह तो नॉर्मल दे ही रखा है लेकिन एक्सपेक्टेड रिटन कितना होगा हमारा 13.1 होगा पहले इस वाले पॉइंट में फर्स्ट पॉइंट में बताईए किसी को डाउट मैं स्रिफ आरे का कर रहा हूँ आर बी का आपका होमवर् देही रहें तो फिर मैं आगे का भी कर दू जो बच्चे देख रहें आगे क्या निकालना है रिस्क निकालना है रिस्क निकालना है रिस्क निकालना है चलिए यह लिख लेंगे यहां पर आ जाएगा रिटन यहां पर निकाल लेंगे डारेक्ली हम डी और प्रॉबैबिलि देखने कितने point बनेगा पहले गिनते हैं तो error देखने कितना है यहां पर लिखने जा रहे हैं return return कितना है minus 10, 18 और 25 अब हम निकालेंगे सीधा D सीधा D बिलकुल हमें यह तो पता ही चलिए तो D निकालेंगे तो minus 10, 13 तो कितना हो जाए गई है 23.1 ऐसे ही निकालेंगे न क्योंकि हमने क्या सीखा था sir return minus में R का यानि जो हमारा expected return है यह क्या बन जाता है हमारा D बन जाता है चलिए अब 18 है तो हम क्या करेंगे sir 18 में से minus करेंगे 13 तो 5.1 25 में से 13.1 25 में से 13.1 यह जाएगा 11.9 अब हमें क्या करना है sir D का square करना है sir D का square तो 23.1 इन 2 तो यह जाएगा 533.61 क्या मैंने सही किया है एक बार चेक कर लेते हैं 13 माइनस में 13 माइनस में 10 तो 13 माइनस में मतलब 10 माइनस 10 माइनस 13 तेज़ ठीक है 5.1 इन 2 यह आगा हमारा 26.01 इसकाद 11.9 11.9 इन 2 यह आगा 14.61 अब इसको हमने निकाल लिया D square अब D square इन 2 में P कर लेते हैं sir तो 141 इन 2 में probability का column नहीं है तो probability में यहां से उठा रहा हूं ठीक है इन 2 में अब 0.5 इन 2.5 तो यह आगा sir 70.70.805 अब समझेगा जिसको समझ में नहीं है मैं बता दूँ है probability मैंने यहां से उठा लिया है यहां column नहीं बनाया है यहां से उठा लिया है ओके sir अब इसके 0.3 इन 2 में 539.61 यह आगा 160 इसके बाद 26.01 इन 2 में 0.2 यह आगा 5.2 यह आगा हमारा risk प्लस में 160 प्लस में 70.805 यह आगा 236.007 यानि sir हम standard deviation निकाले तो sigma p into d का square का root तो 236.007 का सिर्फ root निकालना है और यह root निकाला यह आगा हमारा 15.3625 काफी बच्चों ने इसका सही जवाब भी दे दिया था 15.20 किस-किस का जवाब आ गया था हमारे पास 10 तो बता दिया 10 बता दिया 15 भी किसे ने लिखा था अच्छा expected return A और B का बताया अब पहले बताईए यहां तक B का आपका जवाब जो आ रहा है मैं बता दिता हूँ B का क्या होगा बच्चों ने निकालना चालू कर दिया तो B का आंसर बता दे B का आंसर सिर्फ हमें क्या करना है multiplication करना है तो हम आ जाएंगे 0.6 20 इंटू 0.3 minus 6 plus 10 इंटू 2 plus 20 इंटू 50 20 इंटू 0.5 दस यहां जाएगा हमारा 12 और 6 6% आ जाएगा यह सर B का आंसर यह मैंने direct निकाला है थोड़ा सा ठीक है standard deviation आप इसका risk बताईए risk बताईए मैं answer लिखूँगा फिर risk बताईए sir B का आपने क्या बताया तेश सिव पूरी आपने B का क्या बताया है यह मुझे बताएगे आपके बुक का problem number 3.7 है यह sir N जो है 4.9 not 5.1 N जो है 4.9 N की दिया की बात कर दिया 4.9 वहाँ पर बात कर दिया 4.9 दिया आप कौन से point मैं बता रहे हो मुझे एक बार बताऊगे आप sir N is equal to 4.9 not 5.1 मैंने 5.1 कहां लिखा है मैंने 5.1 तो यहां लिखा है मैंने अच्छा जो नॉर्मल का है 4.1 आएगा 4.1 टोटल करके तो 4.18 इंटू डी तो 18 इंटू मैं 0.2 यह निकाला है हमारा 13 पॉइंट अच्छा 13 पॉइंट मैं से 18 4.9 यह ठीक कर ले ना भाई 4.9 लगी रहा है 24.1 यह आगया 24.1 ठीक है 24.1 और अगर हम दी स्क्वाइर कर दें इंटू मैं इंटू इंटू मैं 0.2 यह आगया 4.88 4.802 मैं इसको करेक्ट कर रहा हूँ 160 प्लस 70 पॉइंट 235 35.607 यह आजाएगा 235 पॉइंट थोड़ा सा फरक आजाएगा 11.349 ठीक है रिस्क का बताईए यह समझ गया समझ गया इसका रिस्क बताईए आप रिस्क किस बच्चे का क्या रिस्क आया रिस्क सेकेंड यह 4.9 कर दिया ठीक कर दिया रिस्क है आपका 17.43 बताया आपने 17.43 एक बार चेक कर लेते हैं और आंसर को करेक्ट कर देते हैं रिटन आंसर दे रखा है इसका या नहीं दे रखा है कौन सा कर रहे है 4.3.7 3.7 यह तो रखा है 3.7 17.4 बिल्कुल सही जवाब है यह सही आंसर है बुक में ठीक है एक और कोश्चन दिया जाए एक और कोश्चन हो जाए चल यह एक और कोश्चन देते हैं यह होमवक में दिया था 3.8 3.8 4.6 बिल्कुल सही एक और कोश्चन है paid and risk चलिए आप इसका बताईए इन दोनों का आंसर बताईए आपको सिर्फ 10 मिनट दिये जाते हैं और आपना सिर्फ ए का बताईएगा आप आरे का बताकर बताईए फटा फट जिसको समझ में आया सिर्फ दो पॉइंट है पहले एक्सपेक्टेड रिटरन बताईए आप आरे का झाल झाल जल्दी जल्दी बताईए इसका अंसर एक्सपेक्टेड रिटन एका 11 स्टूडेंटे बता दिया सर एका एक्सपेक्टेड रिटन है 11 राघव का सबसे पहले जवाब मैं भी सॉल्व कर लू एक्सपेक्टेड रिटन पूरा ही सॉल्व करते हैं ताकि बच्चों का हो भी जाए एक्सपेक्टेड रिटन अब मैं ऐसा करूँआ ना टैनियर के भी कॉस्टेड लगाई लूँआ साथ के साथ है ना ताकि टैनियर भी आपका निपटता जाए अरे पस तीन कॉलम की जुरत थी आपका एक दो तीन चार साथ, नो चॉदह और अठारह प्रोभिलिटी 0.2 0.4 0.3 और 0.1 इसको टॉटल कितना होता है और सवी 2 साथ, 1.4 9 6 14 4.2 और अठारह, 1.8 चलिए यह आगिया कितने आगे टॉटल कर लेते है 1.4, 3.6, 4.2, 1.8 यह 11 आ गया, जिसने भी 11 जवाब दिया एकदम सही जवाब, ठेक है इसी के नीचे मैं निकाल लेता हूँ इसका आगे का पॉइंट रिस्क, रिस्क के लिए फिर से 1, 2, 3, 4 रिस्क के मैं देखा जाए तो किस-किस का चाहिए हमें हमारे पास है 7, 7 के बाद 9, 14, 14 के बाद 18 अब निकाल लेते हैं, पहले हम D D क्या होगा हमारा, 11 में से 7 7 में से 11 गए, माइनस 4 9 में से 11 गए, माइनस 2 14 में से 11 गए, 3 18 में से 11 गए, 7 अब D स्क्वाइर कर लेते हैं सर D square हो जाएगा हमारा 16, 4, 9 और 49 अब D square और हम probability को multiply कर देते हैं into में P ठीक है तो 16 into में 0.2 16 into में 0.2 3.2 4 into में 0.4 1.6 9 into में 0.3 2.7 और 49 into 4.9 यहां गया 3.2 1.6 2.7 4.9 यहां गया 12.4 अब आपका standard deviation आगया P into में D का square जो square कर दिया यह यहां गया 3.52 percent बिलको रागब ने भी निकाल लिया B वाला पार्ट होमवक में दे देंगे हैं न इसका answer लिख देते हैं इसका answer लिख देते हैं कौन सा चल रही है हमारा 12 इसमें थोड़ा सा 12 7.60 जो 7.60 इसका है risk और return जो है return निकाला है कही इनोंने बता आनी भाई 13 return है 13 वैसे मुझे coefficient of correlation तो नहीं पहले हमें return security A कौन सा better है वो भी बताना था लेकिन उससे पहले मुझे portfolio बताना पड़ेगा 3.52 यहां तक हर बच्चे को clear है हमने क्या क्या सीख लिया हमने holding period return सीख लिया इसके बाद हमने dividend yield सीख लिया इसके बाद हमने capital gain yield सीख लिया इसके बाद हमने return सीख लिया return निकालना हमने arithmetic mean से भी सीख लिया geometric mean से भी सीख लिया future पे भी सीख लिया यहनि expected पे भी सीख लिया और past data पे भी सीख लिया इसके बाद हमने क्या सीखा सार इसके बाद risk निकालना सीखा risk हमने past data के according भी निकालना सीख लिया और future data के according भी सीख लिया अभी तक सरिफ हमने इतना topic कर रहा है इसके बाद हमें co-efficient of variance निकालना सीखना है फिर आगे beta सीखना है हमें 13 expected B ओके B का भी बता दिया 13 मैंने लिख दिया था 13 बता दिया अधिती ने ठीक है